हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको हैवी साइज pant cutting करना बताएंगे, जो कि सिर्फ हमने डेढ़ मीटर में किया है। तो देखिए ये इसके चार पार्ट्स हैं, यानी ये फोर फोल्ड में पैंट को हमने रखा हुआ है कपड़े को, और ये किनोरी वाला और ये बंद वाला साइड है। किनोरी वाला साइड आपको भी अपनी तरफ रखना है। तो चलिए इसे हम एक सीधा निशान लगाकर ऊपर से कपड़े को सीधा कर लेते हैं। उसके बाद अपने पैंट की मार्किंग करेंगे। तो देखिए इस प्रकार से हमने एक निशान लगा लिया है, जिससे हमारा ऊपर की तरफ से कपड़ा बिल्कुल सीधा हो चुका है। अब हमें यहाँ से अपने पैंट के लंबाई के निशान लगाने हैं। तो देखिए जैसे कि हम इसमें अलग से बेल्ट लगाएंगे और चेन हुक वगैरह लगाएंगे, तो मैंने यहाँ पर डेढ़ इंच का बेल्ट लगाना है ऊपर की तरफ। तो मैं डेढ़ इंच इंची टेप को बाहर की तरफ रखूँगी और इस प्रकार से लंबाई का नाप लगाऊंगी। तो देखिए यहाँ पर लंबाई है अड़तीस इंच, तो मैंने अड़तीस इंच पर मार्क कर दिया है इस तरीके से डेढ़ इंच इंची टेप को बाहर रखते हुए, क्योंकि हम डेढ़ इंच का यहाँ पर बेल्ट लगा देंगे अलग से। तो देखिए ये जो हमने निशान लगाए हैं लंबाई के, इस निशान को हम ऐसे सीधा कर लेंगे और जितना कपड़ा यहाँ पर हम फोल्डिंग का देना चाहते, एक इंच, डेढ़ इंच या दो इंच, उतना दे सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगभग दो इंच के करीब कपड़ा लिया है फोल्डिंग के लिए। देखिए इस प्रकार से। अब उसके बाद हम ऊपर अपने जो हिप का साइज़ है उसका नाप देखेंगे। तो सबसे पहले हमारा हिप का हमें वन फोर्थ निकालना है। जैसे हिप का नाप है चालीस इंच, तो ये जो हमारी किनोरी वाला पार्ट है, पहले हम इसमें एक लाइन खींच के इसे बिल्कुल सीधा कर देंगे, क्योंकि हम इसे बाद में कटिंग करके हटा देंगे। ठीक है, इस प्रकार से हमें बिल्कुल सीधा कर देना है नीचे तक किनोरी वाले हिस्से को लाइन ड्रॉ करके। तो देखिए यहाँ पे मैंने लाइन ड्रॉ कर दी है। अब हमें अपने हिप का वन फोर्थ रखना है। तो हिप है चालीस इंच, तो मैंने उसका वन फोर्थ लिया है दस इंच। तो दस इंच पे इस प्रकार से मार्क करते हुए लंबाई में भी हमें इंची टेप को दस इंच रखते हुए निशान लगा लेना है। इस तरीके से आसन के लिए दस इंच पर हमने निशान लगा लिया है। अब आसन में हम अपने दो इंच की जो है वो लूजिंग देंगे। तो इस प्रकार से दो इंच की हमने आसन में लूजिंग दे दी है। तो ये हमारा यहाँ से बारह इंच हो गया है। तो अब हम इस निशान को जो हमने लूजिंग वाला निशान लगाया है उसे हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे। देखिए इस प्रकार से, और इस निशान को हम ऐसे सीधा नीचे की तरफ मिला देंगे। देखिए यहाँ पर हमारा जो है एक बॉक्स बनकर तैयार हो गया है। ये हमारा स्क्वायर शेप का बॉक्स है। देखिए यहाँ से दस इंच और यहाँ से भी दस इंच, और इस तरीके से हमने बॉक्स बनाकर तैयार कर लिया है। अब हम आगे की तरफ इसमें डेढ़ इंच एक निशान लगा देंगे आसन की गोलाई के लिए।
तो देखिए इंची टैप को इस प्रकार से रखेंगे और डेढ़ इंच आगे की तरफ निशान लगाते हुए इसमें गोलाई दे देंगे। देखिए इस प्रकार से हमने यहाँ पर गोलाई भी दे दी है। अब हम इसे नापेंगे और नापते हुए हमें इसे इंची टैप को इस प्रकार से फोल्ड करना है और सेंटर क्रीज का निशान लगा लेना है। तो देखिए यहाँ पर सेंटर क्रीज का निशान हमने लगा लिया है। उतना ही मार्क जितना हमारा ऊपर आया था बारह इंच, उतना ही रखकर हम नीचे भी इंची टेप को फोल्ड करते हुए निशान लगा देंगे। तो ये देखिए हमारी सेंटर क्रीज का निशान हमने लगा दिया है। अब इस निशान को हम बिल्कुल सीधा कर लेंगे नीचे तक। इस तरीके से निशान को सीधा करते हुए यहाँ पर हमें देखिए क्या करना है। अब हमें अपने घुटने का निशान लगाना है। तो देखिए ऊपर से हम इस प्रकार से रखेंगे नीचे तक, ऐसे इंची टेप को रखते हुए हमें ऐसे इंची टेप को फोल्ड करना है और जितना भी आ रहा है हमारा वहाँ पर हम एक निशान लगा लेंगे। देखिए ये निशान लगाया घुटने का। अब इस निशान को हम ढाई इंच नीचे की तरफ लेकर जाएंगे। देखिए इस प्रकार से ढाई इंच नीचे की तरफ हमने जो निशान लगाया है घुटने का, उस निशान को हम यहाँ पर बिल्कुल सीधा कर लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर बॉटम का निशान लगाना है। तो बॉटम तैयार था बारह इंच, तो मैंने उसका हाफ लिया है छः इंच। तो सेंटर क्रीज से तीन इंच इस साइड निशान लगाया है और तीन इंच इस साइड, तो टोटल हमारा यहाँ पर छः इंच हो गया है। हमारा घुटने का निशान जो है वो टोटल था बीस इंच का, तो मैंने दस लिया है उसका आधा। सेंटर क्रीज से पाँच इंच इस साइड और पाँच इंच इस साइड। देखिए इस प्रकार से मैंने निशान लगाते हुए यहाँ पर हमारा दस इंच आ चुका है। अब हमें यहाँ पर जो है इन तीनों निशानों को मिला देना है और इस साइड में हम इन तीनों निशानों को मिला देंगे। तो देखिए ये जो हमारा कर्व वाला स्केल है, इससे हमें इस तरीके से इन सभी निशानों को आपस में मिला देना है, जिससे कि हमारे पैंट में फिटिंग अच्छी बैठेगी और एकदम स्ट्रेट पैंट बनकर तैयार होगी। बिल्कुल परफेक्ट यहाँ पर हमारी पैंट की शेप आएगी। तो इसी प्रकार से आप भी पैंट को कटिंग कर सकते हैं। हर साइज़ में, कोई भी साइज़ का पैंट हो, बस जिस मेथड से मैंने कटिंग किया है उसी मेथड से आप भी कटिंग कर सकते हैं। अगर आप कहीं पे भी कटिंग में अटक जाते हैं या कोई भी प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट करके भी पूछ सकते हैं। तो देखिए दोनों साइड के निशान मैंने मिला दिए हैं। अब हम इस तरीके से हाफ इंच ऐसे तिरछा निशान लगाएंगे बॉटम में, दोनों साइड में। देखिए इस तरीके से जब हम बॉटम को फोल्ड करते हैं तो ये कपड़ा हमारा कम नहीं पड़ता है, इसलिए हम ये तिरछा निशान लगाते हैं। देखिए दोस्तों ये हमारा फ्रंट पार्ट है जिसकी हमने ड्राफ्टिंग कर दी है। अब हम यहाँ पर अपने बैक पार्ट की ड्राफ्टिंग करेंगे।
देखिए यहाँ पर हमें अपने बैक पार्ट के लिए सबसे ऊपर की तरफ हमने जितना फ्रंट पार्ट का मार्जिन लिया था उसके आगे से हमें दो दो इंच पर निशान लगाना है इस तरीके से एक्स्ट्रा कपड़े के लिए। तो हम बिल्कुल नीचे बॉटम तक दो दो इंच पर निशान लगा लेंगे। देखिए इस प्रकार से मैंने बॉटम में भी निशान नीचे भी लगा दिए हैं और इन सभी निशानों को हम स्केल की मदद से मिला देंगे। देखिए जैसे हमने इसमें निशान लगाए हैं बैक पार्ट के मार्जिन के, उसे हम इस तरीके से स्केल से मिला देंगे। देखिए इस प्रकार से हमें जो है अपने बैक पार्ट के मार्जिन को मिला देना है, जिससे कि हमारा एक ही बार में फ्रंट और बैक दोनों पार्ट्स कट हो जाएंगे। देखिए यहाँ पर हमने नीचे तो मिला दिया है, अब हमें देखिए आसन के साइड में कैसे मिलाना है। यहाँ पर हम इस मार्जिन को ऐसे सीधे आसन वाली लाइन से जोड़ देंगे और यहाँ पर जोड़ते हुए जैसे हमने यहाँ पर गोलाई दी थी वैसे ही हमें यहाँ पे भी गोलाई देना है। तो देखिए इस प्रकार से मैंने यहाँ पर भी बैक पार्ट के लिए गोलाई दे दी है। अब जो है हम इसकी कटिंग कर लेंगे। यहाँ पर हमारे बैक पार्ट की भी ड्राफ्टिंग हो गई है। अब हमें अपने बैक पार्ट से कटिंग करना है। तो देखिए इस तरीके से हमें जो है अपने बैक पार्ट से कटिंग करना है और आसन की तरफ हमें मार्जिन के पीछे से कट करना है ताकि हमारा बैक वाला पार्ट कट हो और लास्ट में हम अपने फ्रंट वाले पार्ट से बैक पार्ट की मार्जिन काट कर अलग कर दें। और इस साइड से हमें जो है जितना हमने निशान लगाया है उतना ही हमें कट करना है, थोड़ा सा कपड़ा छोड़ते हुए। तो देखिए यहाँ पर मैंने कटिंग कर ली है बैक पार्ट से। अब हम अपने बैक पार्ट और फ्रंट पार्ट दोनों को अलग कर देंगे। देखिए दोस्तों ये वाले हमारे फ्रंट पार्ट है और ये वाला हमारा जो है दो बैक पार्ट है। तो ये जो हमारे फ्रंट पार्ट में बैक पार्ट का एक्स्ट्रा जो मार्जिन है उसे हम इस तरीके से कट कर देंगे आसन से लेकर बॉटम तक। तो देखिए यहाँ पर हमें हाफ इंच कपड़े को छोड़ देना है जिसमें हम सिलाई लगाकर आसन को जोड़ेंगे। तो इस तरीके से हाफ इंच कपड़ा छोड़ते हुए हमें जितना भी एक्स्ट्रा मार्जिन है उसे कट कर देना है, जैसे हमने निशान लगाए थे। तो देखिए इस साइड से भी हम हल्का सा कपड़े को छांट लेंगे। देखिए दोस्तों यहाँ पर मैंने अपने फ्रंट पार्ट से एक्स्ट्रा मार्जिन को कटिंग करके हटा दिया है और उसके बाद हमें बॉटम में कट लगा लेना है, जिससे कि हमें कितना बॉटम फोल्ड करना है पता रहे। तो देखिए ये फ्रंट और बैक हमारे कटिंग हो चुके हैं और ये हमारे पैंट का फाइनल लुक है। ये दो फ्रंट पार्ट है और दो बैक पार्ट है। दोस्तों ये हमारा मार्जिन जो रहता है वो सिर्फ बैक पार्ट में रहता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।